गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। तो स्टूडेंट बहुत सारे स्टूडेंट्स का ना ऐसा मैसेज आ रहा था कि सर पूरा वेक्टर हम लोग बना लिए, क्रॉस Product भी बना लिए, Dot Product भी बना लिए, आप जो वेक्टर का प्रॉपर्टी जो बताए थे फर्स्ट लेक्चर सेकंड लेक्चर वो सारा टॉपिक हम लोग से बना, लेकिन फिर भी पूरा ओवरऑल हम लोग का स्टूडेंट्स मतलब सर हम लोग का पूरा एक्सरसाइज बनाने के बाद ये तीन चार क्वेश्चन ऐसा जो फंसा दिया, मतलब वो क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं हो पा रहा। बहुत सारे ऐसे बच्चे का मैसेज आ रहा था। तो स्टूडेंट सच में हम क्वेश्चन देखे तो क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं है, समझे, बस आप लैंग्वेज समझ नहीं पाए और उस टाइप का क्वेश्चन हम आपको हिंट एक बार भी नहीं किए थे, इसलिए आपसे क्वेश्चन नहीं बना। स्टूडेंट्स क्वेश्चन कहीं पे हार्ड नहीं है, आपसे क्वेश्चन बहुत आराम से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बस आप समझिए क्वेश्चन को, जो क्वेश्चन का लैंग्वेज है ना आप उसको समझिए, और जिस टाइप से क्वेश्चन आपको बोलेगा आप उस टाइप से उसको क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, हंड्रेड परसेंट आपसे क्वेश्चन बनेगा। स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन कुछ हार्ड है नहीं, इसलिए हम इसको सॉल्व नहीं किए, बताए भी नहीं, समझे। लेकिन स्टूडेंट्स हमको लग रहा था कि आप लोग से बन जाएगा। अब ये नहीं कि सेम, अब जैसे कि two plus three five, three plus two five, मतलब होता है ना कि sir two plus three five होता है तो थ्री प्लस टू कैसे फाइव होगा, एकदम बेसिक सा चीज़ होता है। तो वही चीज़ इसमें है, मतलब कि आपको हम बताए हैं बस यहाँ तक नहीं आए थे, इससे और आगे बढ़ के हम लोग आगे निकल गए टॉपिक में। हमको लगा कि आपसे तो बन जाएगा, लेकिन डाउट रह गया, तो कोई बात नहीं है, आपका हम डाउट को पूरा क्लियर कर देंगे। जब भी कभी डाउट हो स्टूडेंट्स आप हमसे ज़रूर पूछिए, सब डाउट हम आप लोग का क्लियर करेंगे। तो जैसे कि स्टूडेंट्स ये आपका Dot Product में आज जो जो आप लोग का डाउट था Dot Product का, तो वो Dot Product का ही डाउट को कंप्लीट करते हैं पहले, फिर नेक्स्ट डे देख लेंगे क्रॉस Product का, क्योंकि स्टूडेंट्स पूरा सिलेबस सिर्फ पढ़ने से नहीं होता, आपका मेन होता है डाउट क्लियर करना। आप जब तक नहीं अपना डाउट क्लियर करते हैं तो आपका मैथ अच्छा नहीं बन पाएगा। यदि आपको मैथ में स्टूडेंट्स हंड्रेड में हंड्रेड लाना है तो आपको एक एक चीज़ मैथ का जानना होगा, चाहे वो जोड़ हो, घटाव हो, गुना हो, भाग हो। आप लोग बोलिए कि सर ये क्या बोल रहे, तो सब कोई जानेगा जोड़ घटाव गुना भाग। वो बोलने का तरीका हुआ स्टूडेंट्स, मतलब कि हर एक क्वेश्चन को आप देखिए, चाहे वो क्वेश्चन छोटा हो, चाहे वो क्वेश्चन बड़ा हो, वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं हो या फिर वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो, आपको हर एक टाइप का क्वेश्चन बना के जाना है। क्योंकि कहीं पे बुक में तो नहीं लिखा हुआ ना कि यही क्वेश्चन आएगा, वेक्टर से कहीं वेक्टर का क्वेश्चन है तो आपको देगा ही बनाने के लिए, क्योंकि वेक्टर तो आपका सिलेबस में था। तो स्टूडेंट्स आपको कोई भी क्वेश्चन इतना अपना रिस्क पे छोड़ना नहीं है, हर एक क्वेश्चन को बनाइए और जब डाउट होगा तो आप हमसे पूछिए। तो चलिए स्टूडेंट्स क्या बोले कि मैथ में यदि हंड्रेड में हंड्रेड लाना है तो एक एक क्वेश्चन को आपको पढ़ना चाहिए, समझे। तो हम लोग का जो डाउट था इसमें आपका क्वेश्चन नंबर ये Dot Product में वो आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हो गया, क्वेश्चन नंबर एटीन और लास्ट का दो क्वेश्चन बचा हुआ था स्टूडेंट्स, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है और क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। तो आज ये चारों क्वेश्चन को पूरा कंप्लीट करेंगे सही से समझ के कि आखिर क्वेश्चन आप लोग को कैसे फंसा दिया। देखते हैं इस क्वेश्चन में कितना ताकत है, इसका सब चीज़ आज हम लोग कंप्लीट करते हैं समझ समझ के। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर एटीन से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर एटीन ना आपको दे के रखा है, express the vector A vector ए वेक्टर आपको दे दिया as sum of two vectors such that one is parallel to the vectors, B vector का पैरेलल और बी वेक्टर का परपेंडिकुलर। क्वेश्चन ये कहा स्टूडेंट्स कि ए वेक्टर जो है सो आप ऐसा इसको दो वेक्टर में तोड़िए जिसका सम एकदम सम में, मतलब कि ए वेक्टर को दो वेक्टर का सम में आप चेंज कीजिए, जिसमें कि आपका जो फर्स्ट वाला वेक्टर होगा वो आपका क्या होगा तो पैरेलल होगा बी वेक्टर का, और जो सेकंड का आपका वो जो सेकंड निकलेगा ना, जैसे ए वेक्टर अगर आप कुछ दो फॉर्म में मान लिए, A one vector plus A two vector, तो आपका ये जो ए वन वेक्टर होगा वो बी वेक्टर के पैरेलल होगा, और आपका जो ए टू वेक्टर होगा ना वो बी वेक्टर के क्या होगा तो परपेंडिकुलर होगा। तो चलिए स्टूडेंट्स इसको लिख के दिखाते हैं। सबसे पहले जो जो क्वेश्चन दे दिया ना उस चीज़ को हम लोग लिख लेते हैं। एटीन नंबर क्वेश्चन है, सॉल्यूशन करके गिवन that, यानी कि स्टूडेंट्स दिया हुआ है। तो क्या क्या दिया हुआ है स्टूडेंट्स उस चीज़ को हम लोग लिख लेंगे। ए वेक्टर दे दिया हुआ है, तो ए वेक्टर हम लोग को दिया हुआ है सिक्स आई कैप माइनस का थ्री जे कैप और माइनस सिक्स के कैप। इसी में स्टूडेंट्स बी वेक्टर भी हम लोग को दे दिया है। बी वेक्टर क्या दे के रखा है तो I cap plus J cap plus K cap. अब आप क्वेश्चन समझिए स्टूडेंट्स, क्या बोला था ना कि ए वेक्टर को आप दो वेक्टर में तोड़िए लेकिन उसका प्लस करके। तो यहाँ पे लिखेंगे स्टूडेंट्स now ए वेक्टर को दो वेक्टर में तोड़ना तो A one vector plus A two vector मान लेते हैं, दो वेक्टर में टूट गया प्लस भी हो गया। अब क्वेश्चन ये दे के रखा था कि आपका ये जो फर्स्ट है ए वन वेक्टर ये बी का क्या है तो पैरेलल है, यानी कि स्टूडेंट्स ए वन वेक्टर जो हम लोग का क्या है तो पैरेलल ऑफ बी वेक्टर है। एंड फिर आगे क्वेश्चन देखिए क्या बोला था, ये जो ए टू वेक्टर है ना यही बी वेक्टर का ये परपेंडिकुलर भी है, तो ए टू वेक्टर जो है स्टूडेंट्स क्या है तो बी वेक्टर का परपेंडिकुलर है। चलिए इस चीज़ को हम लोग लिख लिए। तब आपको फाइंड करना है ए वन वेक्टर और ए टू वेक्टर। चलिए स्टूडेंट्स फाइंड करते हैं। आपको पता है स्टूडेंट्स जब कोई दो वेक्टर एक दूसरे का पैरेलल हो तो वो वेक्टर इक्वल होगा, लेकिन उसके साथ आपको कोई कांस्टेंट मल्टीप्लाई करना है, लेमडा के आपको जो मन करे आप कीजिए। चलिए हम लेमडा यहाँ पे मान लेते हैं। तो students A one vector equal to lambda B vector होगा, होगा ना। ए वन वेक्टर जब पैरेलल था बी वेक्टर का, यानी कि A one vector equal to lambda B vector. And अब आप देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे A vector perpendicular of B vector, यानी कि स्टूडेंट्स ए वेक्टर जो है परपेंडिकुलर किसका, बी वेक्टर का। हम आपको बोले थे स्टूडेंट्स कि जब भी कभी दो वेक्टर एक दूसरे का परपेंडिकुलर हो तो दोनों का Dot Product जीरो के बराबर होगा। यानी कि स्टूडेंट्स ये जो ए वेक्टर है वो बी वेक्टर के साथ Dot Product क्या बनाएगा तो जीरो बनाएगा, तब तो वो एक दूसरे का परपेंडिकुलर होगा। तो ये चीज़ हम लोग यहाँ से समझ गए। अब देखिए स्टूडेंट्स आपको काम क्या करना है, आप ना सबसे पहले A vector dot B vector निकालिए। यहाँ पे लिखेंगे A vector dot B vector. तो students A vector dot B vector आप कीजिएगा। चलिए तो ए वेक्टर आपका क्या है, A one vector plus A two vector है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम लोग, ठीक है।
A vector dot B vector equal to, तो यहाँ पे आपको पता भी है क्या क्या है। अच्छा यहाँ पे आपका ए टू वेक्टर होगा, यहाँ पे भी आपका ए टू वेक्टर होगा। अब स्टूडेंट्स आप A vector dot B vector निकाल रहे हैं, यानी कि स्टूडेंट्स ए वेक्टर के जगह पे हम लोग यदि इस चीज़ को लिख दें A one vector plus A two vector तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, नहीं होगा सर। अब यहाँ पे आपका बी वेक्टर लिखा हुआ लिख दिए। चलिए क्या किए स्टूडेंट, तो A vector dot B vector find किए। ए वेक्टर का आप माने थे A one vector plus A two vector, इस चीज़ को लिखे। अब आप अंदर ना मल्टीप्लाई कर दीजिए इस बी वेक्टर से, तो मिल करके आपके पास यहाँ हो जाएगा students A one vector dot B vector plus A two vector dot B vector. अब आप समझिए एक बात हमसे यहाँ पे कि ये जो आपका ए वन वेक्टर और आपका ये जो डॉट बी वेक्टर है, ठीक है, चलिए यहाँ पे भी आप A vector dot B vector कर लीजिए ना, तो सिक्स इंटू वन कीजिएगा तो क्या हो जाएगा सिक्स होगा, माइनस थ्री इंटू वन कीजिएगा तो क्या हो जाएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा, और माइनस सिक्स इंटू वन कीजिएगा तो क्या हो जाएगा माइनस सिक्स। तो ये दोनों कट के स्टूडेंट्स आपके पास सिर्फ यहाँ पे माइनस थ्री बच रहा है, माइनस थ्री बच रहा है। चलिए इसको भी लिख लीजिए। अब समझिए आप ये A vector dot B vector, अच्छा A one vector dot B vector और ए वन वेक्टर का यहाँ से आप वैल्यू देखिए क्या दिया हुआ है, तो लेमडा बी वेक्टर दिया हुआ है, यानी कि स्टूडेंट्स इस ए वन वेक्टर के जगह पे हम लोग लेमडा बी वेक्टर लिखेंगे, तो lambda B vector dot B vector फिर plus A two vector dot B vector का वैल्यू तो यहाँ पे आपका जीरो आ गया था, फिर माइनस थ्री। अब स्टूडेंट्स जब दो वेक्टर सेम दो वेक्टर आपका क्या हो इक्वल हो, तो दोनों जब मल्टीप्लाई में सेम दो वेक्टर दे दे, समझे, देखिए यहाँ भी आपका B vector dot B vector, तो दोनों का जब डॉट दे दे स्टूडेंट्स तो क्या होगा, दोनों का डॉट यानी कि B vector dot B vector, तो क्या हो जाएगा मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर का स्क्वायर। तो यहाँ पे लिख सकते हैं ना lambda mod of B vector का square equal to minus three. अब बी वेक्टर, इसका बी वेक्टर का मॉड फाइंड कीजिए स्टूडेंट, तो बी वेक्टर का हम लोग यदि मॉड फाइंड करते हैं तो लेमडा और रूटेंडर आई का गुणक का स्क्वायर यानी कि आई का कोफिशिएंट का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा वन प्लस जे का भी वन प्लस के का भी वन, यानी कि one plus one plus one इसका होल स्क्वायर फिर माइनस थ्री। तो यहाँ से आप सोच सकते हैं स्टूडेंट क्या आपके पास हो जाएगा, तो three lambda equal to minus three, final आपके पास यहाँ पे lambda equal to minus one हो गया। ये क्या हो गया आपके पास लेमडा का वैल्यू आ गया माइनस वन। अब समझिए स्टूडेंट्स आपके पास जब लेमडा आ गया है तो आपको फाइंड क्या करना था, ए वन वेक्टर। और आप देख रहे हैं कि जो आपका ये जो ए वन वेक्टर दिया हुआ है वो ए वन वेक्टर क्या दिया हुआ, तो ए वन वेक्टर जो आपको दिया है ना, तो ए वन वेक्टर आपको लिख दिया था ये क्या है, तो लेमडा बी वेक्टर के बराबर है, लिख दिए लेमडा बी वेक्टर। अब देखिए A one vector equal to lambda, lambda का वैल्यू क्या आया स्टूडेंट्स माइनस वन आया ना, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे minus one. B vector, B vector का वैल्यू लिखिए ना I cap plus J cap plus का के कैप, इस माइनस वन से आप अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो ए वन वेक्टर का आपके पास वैल्यू आ गया माइनस आई कैप माइनस का जे कैप माइनस का के कैप। एक वैल्यू तो निकल गया स्टूडेंट्स ए वन वेक्टर। अब आपको दूसरा क्या चाहिए, ए टू वेक्टर चाहिए।
जब स्टूडेंट्स आपके पास ए वेक्टर है, ए वन वेक्टर है, तो क्या आप ए टू वेक्टर नहीं निकाल सकते हैं? तो यहाँ पे लिखेंगे now A vector equal to A one vector plus A two vector. तो ए वेक्टर का वैल्यू देखिए क्या क्या दिया हुआ है, six i cap minus three j cap और माइनस का six k cap equal to A one vector. A one vector देखिए minus i cap plus j का कैप प्लस के कैप। अब बोलिए सर यहाँ पे क्या कर दिए, माइनस को कॉमन कर लिए, फिर प्लस ए टू वेक्टर है यहाँ पे रख दिए, इसको उठा के इधर ले आइए स्टूडेंट्स बराबर के इधर, तो क्या हो जाएगा सिक्स आई कैप माइनस का थ्री जे कैप माइनस का सिक्स के कैप। ये माइनस वाला टर्म उठ करके इधर आएगा तो प्लस में चेंज हो जाएगा ना, i cap plus j cap plus k cap, ये किसके इक्वल है बताइए, तो ए टू वेक्टर का। यानी कि स्टूडेंट्स आपके पास अब ए टू वेक्टर भी आ गया, क्या क्या आ गया ऐड कर दीजिए, तो seven i cap minus three j cap plus j cap, तो मिल करके minus two j cap minus six k cap और प्लस के कैप मिल करके माइनस फाइव के कैप। तो ये स्टूडेंट्स आ गया आपका ए वन वेक्टर यहाँ पर, और ये आपका गया ए टू वेक्टर। और यही तो आपको बोला था क्वेश्चन फाइंड करके दिखाइए, यहाँ पे लिखेंगे hence A one vector equal to minus i cap minus का जे कैप माइनस का के कैप, और ए टू वेक्टर भी आपके पास आ गया। ए टू वेक्टर क्या तो seven i cap minus two j cap minus का फाइव के कैप। और यही चीज़ आपको फाइंड करना था स्टूडेंट, जो फाइंड भी हो गया। तो समझिए स्टूडेंट्स, एक बार आपको हम फिर से रिपीट करते हैं क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, बस आप क्वेश्चन का लैंग्वेज समझ लीजिए, आपको क्वेश्चन अपने आप बन जाएगा। देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन ना आपको दो वेक्टर ए वेक्टर और बी वेक्टर दे दिया था और बोला था आप इस ए वेक्टर को दो वेक्टर में तोड़िए, लेकिन प्लस करके तोड़ दिए, A one vector plus A two vector, ये मान लिए इसको हम लोग। अब स्टूडेंट्स क्वेश्चन बोला था ना ये ए वन वेक्टर जो है बी वेक्टर का क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, अच्छा पैरेलल होगा, और ये जो ए टू वेक्टर होगा वो क्या होगा, तो बी वेक्टर का परपेंडिकुलर होगा। तो स्टूडेंट्स जब दो वेक्टर एक दूसरे का पैरेलल हो तो वो दोनों एक दूसरे का इक्वल होगा, आपको एक लेमडा कांस्टेंट मानना है, तो वही किए A two vector dot B vector, यानी कि दोनों का Dot Product जीरो के बराबर होगा, तब तो दोनों वेक्टर आपका क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, तो वो काम कर लिए। फिर स्टूडेंट्स हम लोग A vector dot B vector यहाँ से निकाल लिए, उसके बाद ए वेक्टर की जगह A one vector plus A two vector value रख दिए, मल्टीप्लाई किए students A one vector dot A A B मतलब A one vector dot B vector. और आपको पता है कि इस ए वन का वैल्यू हमारे पास क्या आया था, तो लेमडा बी वेक्टर यहाँ पे रख दिए, दोनों को मल्टीप्लाई किए स्टूडेंट्स तो mod of B mod of B vector का स्क्वायर आ गया। ये तो A two vector dot B vector मिलकर के आपका जीरो था, इक्वल टू माइनस थ्री हो गया। अब स्टूडेंट्स आप मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर निकाले यहाँ से, तो आपके पास रूट थ्री आया, इसका स्क्वायर कर दीजिएगा तो थ्री लेमडा हो जाएगा, लेमडा का वैल्यू आपके पास माइनस वन हो गया।
अब स्टूडेंट्स ए वन वेक्टर बराबर लेमडा बी वेक्टर था, लेमडा की जगह पर लेमडा का वैल्यू रखे तो ए वन वेक्टर मिल गया। जब स्टूडेंट्स आपके पास ए वेक्टर बराबर ए वन वेक्टर जो ए टू वेक्टर था और ए वेक्टर तो आपको क्वेश्चन खुद दे के रखा है, ए वन वेक्टर आप फाइंड कर लिए तो क्या ए टू वेक्टर नहीं निकलेगा? इस चीज़ को उठा के इधर ले आएंगे, सॉल्व कर दिए, आपके पास ए टू वेक्टर ये आ गया। तो ए वन वेक्टर और ए टू वेक्टर ये तो आपको फाइंड करने के लिए बोला था, जो फाइंड भी हो गया। तो स्टूडेंट्स आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए तो चलिए स्टूडेंट्स इसी में अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं क्या है। ये भी क्वेश्चन बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट हो गया, तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को भी बना लेते हैं। स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन भी टफ क्वेश्चन नहीं है, बस आपको क्वेश्चन समझ जाना है क्या बोला है क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन दे दिया students, find a vector of magnitude five root two, यानी कि स्टूडेंट्स एक वेक्टर आपको फाइंड करना है जिसका मैग्नीट्यूड आपको दे के रख दिया फाइव रूट टू है और वो एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ pi by four, Y axis के साथ पाई बाई टू और जेड एक्सिस के साथ एक एंगल एक्यूट एंगल बना रहा है थीटा। तो ये आपको फाइंड करना, समझे क्या फाइंड करना, तो वेक्टर ए वेक्टर फाइंड करना। तो स्टूडेंट्स जो जो क्वेश्चन दिया हुआ सबसे पहले एक बार हम लोग क्वेश्चन को लिख लेते हैं। ये आपका क्वेश्चन नंबर क्या है, तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है। सॉल्यूशन करके स्टूडेंट्स गिवन that लिखते हैं, बहुत आराम से जो जो क्वेश्चन दिया हुआ है उस चीज़ को एक बार लिख लेते हैं। स्टूडेंट्स ए वेक्टर है, ठीक है, उस वेक्टर का आपको मैग्नीट्यूड दे दिया है, तो यहाँ पे लिखेंगे ए वेक्टर का मॉड आपको दे दिया, क्या दे दिया तो फाइव रूट टू, ये चीज़ लिख लिए। फिर स्टूडेंट्स आपको बोला है ना कि ये एंगल बनाता है एक्स एक्सिस के साथ पाई बाई फोर, तो आप बताइए स्टूडेंट्स आपको हम कंसेप्ट जब क्लियर करा रहे थे वेक्टर का तो उस वक्त आपको याद होगा कि एक्स एक्सिस के साथ जब कोई वेक्टर एंगल बनाता है तो वहाँ पे वो अल्फा एंगल बनाता है। तो स्टूडेंट्स वहाँ पे उसका डायरेक्शन कोसाइंस जो हम लोग निकालते थे क्या निकलता था, एल बराबर कॉस अल्फा, और अल्फा का वैल्यू आपको दे के रख दिया स्टूडेंट्स की पाई बाई फोर, एक्स के साथ पाई बाई फोर, वाई के साथ पाई बाई टू, तो एल बराबर क्या हो गया आपका cos pi by four, M बराबर क्या हो जाएगा कॉस पाई बाई टू होगा कि नहीं, और एन बराबर कॉस थीटा, क्योंकि एंगल बोला थीटा बना रहा है जेड के साथ। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे स्टूडेंट्स एल बराबर कॉस अल्फा होता है, लेकिन अल्फा एक्स एक्सिस के साथ एंगल बनाता है, और यहाँ पे आपको क्या दिया कि एक्स एक्सिस के साथ पाई बाई फोर का एंगल बन रहा है, यानी कि स्टूडेंट्स कॉस पाई बाई फोर। तो आपके पास एल का वैल्यू क्या आ गया वन बाई रूट टू। फिर स्टूडेंट्स एम बराबर क्या होता है तो कॉस बीटा, और बीटा आपका वाई एक्सिस के साथ एंगल बनाता है, और क्वेश्चन बोल के रखा है स्टूडेंट्स कि वाई एक्सिस के साथ एंगल आपका कितना का बन रहा है तो पाई बाई टू का बन रहा है, तो कॉस पाई बाई टू, यानी कि स्टूडेंट्स यहाँ से आपको एम भी मिल गया जीरो, क्योंकि कॉस पाई बाई टू का वैल्यू जीरो होता है। एन एंगल जो होगा स्टूडेंट्स वो आपके पास क्या हो जाएगा कॉस थीटा। यही तुमको फाइंड करना है। क्यों ये हुआ स्टूडेंट्स, क्योंकि क्वेश्चन दे के रखा है कि जेड एक्सिस के साथ जो एंगल बन रहा है वो आपका एक्यूट एंगल थीटा है, लिख दिए।
अब स्टूडेंट्स आपको एक बात पता है, यहाँ पे आप लिखिए वी नो दैट, जैसा कि हम जानते हैं, वी नो दैट। तो आप क्या जानते हैं स्टूडेंट्स कि एल का स्क्वायर प्लस एम का स्क्वायर प्लस एन का स्क्वायर इक्वल टू वन होता है, होता है ना। इस चीज़ को लिख दिए, एल का स्क्वायर यानी कि वन बाई रूट टू का स्क्वायर तो वन बाई टू ही हो जाएगा, फिर प्लस एम का स्क्वायर क्या है जीरो हो जाएगा, फिर प्लस एन का स्क्वायर तो एन स्क्वायर हो जाएगा, ये तुमको फाइंड करना है इक्वल टू वन। आप इसको उठा के यहाँ पे ले आइए स्टूडेंट तो N square equal to one minus one by two हो जाएगा, होगा ना। तो स्टूडेंट्स आप इसको सॉल्व करके देखिए ना, एन बराबर plus minus one by root two आएगा। इसको माइनस कीजिएगा तो one by two, N square का वैल्यू वन बाई टू, तो एन बराबर क्या हो जाएगा plus minus one by root two. Students लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एंगल दे के रखा ना कि एक्यूट एंगल है, और एक्यूट एंगल आपका कहाँ पे होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट पे, और वहाँ पे सिर्फ हम लोग पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं, यानी कि स्टूडेंट्स आपका एन जो सो सिर्फ प्लस वाला होगा, माइनस वाला तो होगा ही नहीं। तो यहाँ पे हम लोग का एन का भी वैल्यू पता चल गया। अब स्टूडेंट्स जब आपके पास किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड हो, आपको उसका डायरेक्शन कोसाइंस एल एम एन पता हो, तब आप उसका बहुत आराम से वेक्टर को लिख सकते हैं। तो वेक्टर लिखने का आपके पास देखिए क्या होता है फॉर्मूला, यहाँ पे लिखेंगे now A vector equal to इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड फिर इनटू क्या होता है तो L I cap plus M J cap plus N K cap. तो यहाँ पे लिखेंगे L I cap plus M J cap plus N K cap, ये चीज़ लिख दिए। अब देखिए स्टूडेंट्स ए वेक्टर आपके पास आ रहा है मैग्नीट्यूड ऑफ, तो ये आपको खुद दे के रखा था ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड फाइव रूट टू, इस चीज़ को लिख दिए। एल आई कैप तो एल का वैल्यू वन बाई रूट टू, तो यानी कि students one by root two I cap, M तो आपका जीरो था ये कैंसिल हो गया, एन के कैप इसका वैल्यू भी क्या था यही वन बाई रूट टू, तो यहाँ पे भी आपका वन बाई रूट टू और के कैप होगा। आप इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए स्टूडेंट, तो root two root two cancel होकर के five I cap plus five K cap, यानी कि स्टूडेंट जो आपका ए वेक्टर था वो क्या हो गया तो फाइव आई कैप, इसलिए ए वेक्टर आपके पास क्या हो गया five I cap plus five K cap, और यही तो आपको ए वेक्टर फाइंड करना था जो कि फाइंड भी हो गया। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन कुछ हार्ड नहीं था, बस आपको यही याद रखना है कि जब भी कभी किसी वेक्टर का आपको मैग्नीट्यूड दे दे और आपको डायरेक्शन कोसाइंस पता हो तो वेक्टर लिखने का formula A vector equal to mod of A vector L I cap plus M J cap plus N K cap, बस बैठा दीजिए, हो गया। तो स्टूडेंट्स आप और दो क्वेश्चन आगे है, उस क्वेश्चन को भी अभी हिंट करेंगे, उससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए स्टूडेंट्स इसी में इसका दो लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ वो दोनों को भी बता देते हैं जो कि आप लोग का डाउट था। क्वेश्चन नंबर इसी में आपका एक थर्टी थ्री दिया हुआ और क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, तो दोनों क्वेश्चन को हिंट करेंगे। सबसे पहले तो आप क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री हमसे समझ लीजिए। देखिए स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या दे के रखा है, तो if A vector and B vector are two vectors such that magnitude of A vector plus B vector equal to mod of A vector है, तब आपको प्रूफ करके दिखाना है कि two A vector plus B vector जो है वो बी वेक्टर के साथ परपेंडिकुलर है कि नहीं। तो जो जो क्वेश्चन दिया हुआ ना एक बार उस चीज़ को हम लोग लिख लेते हैं सॉल्यूशन में गिवन दैट करके।
देखिए स्टूडेंट्स आपके पास क्या दिया हुआ तो mod of A vector plus B vector ये इक्वल है किसके, तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर का। और क्वेश्चन दे के रखा ना, आपको प्रूफ करके दिखाना है कि prove that prove that two A vector plus B vector ये क्या है तो एक दूसरे का परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर ऑफ बी वेक्टर। यानी कि स्टूडेंट्स हम ये चीज़ भी दिखा देंगे, यदि two A vector plus B vector dot B vector equal to zero, तो उनका प्रूफ हो गया कि two A vector plus B vector वो क्या तो परपेंडिकुलर है बी वेक्टर पे। तो चलिए यहाँ पे लिखेंगे नाउ, आपको क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट दे के रखा है magnitude of A vector plus B vector equal to mod of A vector. क्या करेंगे स्टूडेंट, तो दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे। चलिए स्क्वायर कर देते हैं दोनों तरफ। यहाँ पे लिखेंगे on squaring both sides, on squaring both sides, यानी कि स्टूडेंट दोनों तरफ स्क्वायर करने पर। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपके पास ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा। तो क्या हो जाएगा बताइए, A square plus B square यानी कि magnitude of A square plus magnitude of B square plus two A B होगा ना। इस चीज़ को लिख दिए equal to magnitude of A vector का स्क्वायर, ये और ये कैंसिल हो गया। तो आप यहाँ से देख रहे हैं स्टूडेंट्स कि मैग्नीट्यूड ऑफ बी मतलब मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर का square plus two A vector dot B vector equal to आपके पास जीरो बन रहा है, बन रहा है कि नहीं। आप इसको इक्वेशन नंबर वन लिखिए, लिखिए यहाँ पे एंड। आपको क्या प्रूफ करना था, ये चीज़ प्रूफ करना है कि two A vector plus B vector वो परपेंडिकुलर है कि नहीं बी वेक्टर पे। तो परपेंडिकुलर प्रूफ करने के लिए क्या करना होगा, ये दोनों का Dot Product जीरो के बराबर दिखाना होगा। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे students two A vector plus B vector, हम लोग को ये प्रूफ करना है, ठीक है। तो चलिए इसका Dot Product देखते हैं। तो two A vector plus B vector dot B vector हम लोग का जीरो आना चाहिए। तो मल्टीप्लाई करके देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे आपके पास two A vector dot B vector फिर प्लस बी वेक्टर का स्क्वायर, ये देखिए कहीं ना कहीं आपका इक्वेशन नंबर वन से मिल रहा है जीरो के बराबर। तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट जीरो लिख दें और यहाँ पे लिख दीजिए फ्रॉम वन। तो स्टूडेंट्स हम लोग को इक्वेशन नंबर वन से पता चल गया कि ये जो है इसका Dot Product जीरो के बराबर आया। तो यहाँ पे लिखेंगे स्टूडेंट्स इसलिए two A vector plus B vector ये क्या तो परपेंडिकुलर है बी वेक्टर का, प्रूफ हो गया। बस इतना आसान सा क्वेश्चन था ये। चलिए एक क्वेश्चन और इसी में है थर्टी फोर नंबर, उसको भी बना देते हैं।
देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 34 आपको ए वेक्टर दे दिया, बी वेक्टर दे दिया, बोला express B vector in form B vector equal to B one vector plus B two vector, जहाँ पे आपका बी वन वेक्टर क्या तो पैरेलल है ए वेक्टर का और बी टू वेक्टर आपका क्या तो परपेंडिकुलर है ए वेक्टर का। सेम अभी जो पीछे क्वेश्चन था ना वही क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी हम इसको बना देंगे क्योंकि आप लोग का डाउट है। चलिए सॉल्यूशन में करते हैं गिवन that करके। सॉल्यूशन जो जो चीज़ दिया हुआ है एक बार उसको लिख लेते हैं गिवन that. तो देखिए स्टूडेंट्स क्या क्या आपको दे दिया, ए वेक्टर दे दिया ना, तो यहाँ पे लिखेंगे A vector equal to three i cap minus का J cap and B vector भी आपको दे दिया एंड बी वेक्टर, तो बी वेक्टर हम लोग को क्या क्या दिया, two i cap plus J cap minus three K cap, two i cap, two i cap, देखिए बी वेक्टर क्या क्या दे दिया तो two i cap plus J cap और माइनस का थ्री के कैप एंड और भी कुछ चीज़ दिया हुआ है। देखिए ना कि बी वेक्टर जो है वो पैरेलल है ए वेक्टर का और बी टू वेक्टर जो है स्टूडेंट्स ये बी टू वेक्टर ये परपेंडिकुलर है आपका ए वेक्टर का, ठीक है। ये दोनों चीज़ भी दिया हुआ था तो हम लोग लिख लिए। स्टूडेंट्स आप यहाँ से समझ सकते हैं कि ये B vector equal to lambda A vector होगा और यहाँ पे आपका बी टू वेक्टर, ये B two vector dot A vector equal to zero होगा क्योंकि दोनों एक दूसरे का परपेंडिकुलर है। यहाँ तक हम लोग समझ गए। अब आप एक काम कीजिए students, A vector dot B vector find कीजिए। यहाँ पे लिखिए now A vector dot B vector. आप जैसे ही A vector dot B vector find करते हैं तो क्या हो जाएगा, सोच के देखिए, सिक्स हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, होगा ना, यही ना होगा, सिक्स और माइनस वन। अब स्टूडेंट्स आप बी वेक्टर आपको क्वेश्चन दे के रखा था ना कि बी वेक्टर जो है वो क्या है, तो बी वेक्टर आपको B one vector plus B two vector के बराबर दे के रखा है, तो इस बी वेक्टर के जगह पर हम B one vector plus B two vector लिख लेते हैं। तो A vector dot B vector आपको दे दिया B one vector plus B two vector equal to six minus one करेंगे तो फाइव हो जाएगा। अंदर मल्टीप्लाई कीजिए ना, तो A vector dot B one vector plus A vector dot B two vector equal to क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ए वेक्टर और बी टू वेक्टर स्टूडेंट्स मिल करके जीरो है, तो यहाँ पे आपके पास सिर्फ A vector dot B one vector equal to क्या हो गया, फाइव हो गया। तो इस चीज़ को हम लोग यहाँ पर लिख लिए। अब आप देखिए स्टूडेंट्स कि यहाँ पे ये जो है आपका बी वन वेक्टर है, ठीक है, ये बी वन वेक्टर आपका क्या तो परपेंडिकुलर है ए, ए वेक्टर का। तो इस बी वन वेक्टर के जगह पर हम लोग यहाँ पे भी बी वन वेक्टर होगा, तो इस बी वन वेक्टर के जगह पर यदि हम लोग लेमडा ए वेक्टर लिख दे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए लिखते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे स्टूडेंट्स हम लोग इस बी वन वेक्टर के जगह पे, इस बी वन वेक्टर के जगह पे लेमडा ए वेक्टर, तो A vector dot lambda A vector फिर आगे क्या है देखिए, तो इक्वल टू यहाँ पे फाइव है, ये चीज़ लिख लिए। स्टूडेंट्स आप दोनों को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो lambda mod of A vector का स्क्वायर इक्वल टू फाइव। अब मॉड ऑफ ए वेक्टर निकालिए ना यहाँ से, तो lambda root under nine plus one इसका स्क्वायर इक्वल टू फाइव। तो स्टूडेंट्स यहाँ से आप लोग देख सकते हैं लेमडा इक्वल टू क्या हो जाएगा फाइव बाई टेन, यानी कि स्टूडेंट्स आपके पास lambda equal to one by two आ गया, ठीक है। आपके पास लेमडा आ गया है और आपको यहाँ से बी वन वेक्टर भी फाइंड करना है। तो यहाँ पे लिखिए, चूंकि बी वन वेक्टर जो है सो आपके पास क्या है लेमडा ए वेक्टर है, लेमडा का वैल्यू वन बाई टू और ए वेक्टर का वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है थ्री आई कैप माइनस का जे कैप, अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपके पास बी वन वेक्टर आ गया three by two i cap minus one by two j cap, ये बी वन वेक्टर आ गया। जब स्टूडेंट्स आपको बी वेक्टर बराबर क्वेश्चन खुद देखे रखा था कि B one vector plus B two vector है, आपके पास बी वेक्टर है, बी वन वेक्टर आप फाइंड कर ले तो क्या बी टू वेक्टर नहीं निकाल पाइएगा? चलिए निकालते हैं। यहाँ पे लिखिए, चूँकि बी वेक्टर इक्वल टू क्या है तो B one vector plus B two vector. अब स्टूडेंट्स बी वेक्टर का जो वैल्यू है यहाँ पे रख दीजिए, क्या क्या है तो two i cap plus j cap, two i cap plus j cap minus three k cap equal to B one vector. तो बी वन वेक्टर का वैल्यू तो आपके पास यहाँ पे है, इसको इधर उठा के ले आएंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस में चेंज हो जाएगा, तो minus three by two i cap फिर minus one by two j cap equal to B two vector. Student two i cap में three by two i cap minus करेंगे तो थ्री बाई टू मीन्स क्या आ गया स्टूडेंट डेढ़ हो गया, यानी कि इस टू में आप डेढ़ को माइनस कर दीजिएगा तो क्या हो जाएगा हाफ हो जाएगा ना, यानी कि one by two i cap हो जाएगा। यहाँ पे जे माइनस माइनस प्लस मिल करके हो जाएगा, माइनस माइनस मिल करके प्लस वन बाई टू में आधा और यहाँ पे एक, आधा एक मिल करके डेढ़, यानी कि स्टूडेंट्स यहाँ पे आपके पास क्या हो जाएगा तो three by two j cap minus three k cap, इधर कुछ है ही नहीं तो ये माइनस का three k cap equal to B two vector हो गया। तो यही तो आपको फाइंड करने बोला था स्टूडेंट्स कि आप बी वन वेक्टर और बी टू वेक्टर हमको फाइंड करके बताइए। तो यहाँ पे लिखिए ना, हेंस आपके पास बी वन वेक्टर आ गया, तो बी वन वेक्टर क्या आ गया देखिए three by two i cap minus one by two j cap and B two vector भी आपके पास आ गया स्टूडेंट। तो बी टू वेक्टर क्या क्या आया one by two i cap फिर plus three by two j cap फिर माइनस थ्री के कैप। यही तो आपको फाइंड करना था जो कि फाइंड हो गया। ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स वही आपका क्वेश्चन नंबर अभी जो पहले इधर बताए ना, कितना नंबर क्वेश्चन था आपका, तो क्वेश्चन नंबर एटीन जैसा ये क्वेश्चन था। बाकी बात स्टूडेंट्स अब जो भी आप लोग का Dot Product में तो अब कोई डाउट नहीं था, बस यही चार क्वेश्चन का डिमांड हो रहा था जो जो चारों क्वेश्चन आप लोग को बता दिए, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट्स यदि आपको कहीं भी डाउट हो क्रॉस प्रोडक्ट में तो आप हमको ज़रूर व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी मिल जाएगा। स्टूडेंट्स अब जो है सो आपको वहाँ पे टेलीग्राम का भी लिंक मिलेगा, समझे, तो आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि जो भी स्टूडेंट्स आप यदि मेरे पास दूर से हैं जो कि ऑनलाइन पढ़ते होंगे तो वो स्टूडेंट्स वहाँ से फार्मूला वगैरह पीडीएफ और जो भी आपका होगा सिलेबस वो सारे चीज़ वहाँ पे हम देंगे। टेस्ट उस्ट जो भी होगा उसका सारा क्वेश्चन वहाँ पे ही रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी कराएंगे सब वहाँ पे रहेगा स्टूडेंट। कहाँ पे? तो टेलीग्राम चैनल पे, तो उसमें भी आपको ज्वाइन हो जाना है। बाकी बात स्टूडेंट्स, वीडियो तो अच्छा ही लगा होगा तो लाइक शेयर कर देना है, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा चैनल को। बाकी बात हर एक ट्वेल्थ क्लास जितना भी क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट है सभी के पास वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। बाकी बात स्टूडेंट्स फिर आगे नेक्स्ट टाइम मिलते हैं। आज के लिए thank you, bye bye, best of luck.